नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड आज से डाउनलोड कर सकेंगे दसवीं का admit card. Jharkhand academy council द्वारा आयोजित की जाने वाली दसवीं बोर्ड परीक्षा का एडमिट कार्ड 28 जनवरी से डाउनलोड किया जा सकेगा। दसवीं बोर्ड की परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थी आधिकारिक website jac dot Jharkhand dot G O V dot in से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। वहीं बारहवीं बोर्ड की परीक्षा देने वाले परीक्षार्थी 30 जनवरी से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकेंगे। गौरतलब है कि जैक बोर्ड द्वारा दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा की तारीखों का ऐलान पहले ही किया जा चुका है। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा 14 मार्च से शुरू होगी। वहीं मैट्रिक की परीक्षा 3 अप्रैल को खत्म हो जाएगी, तो इंटर बोर्ड की परीक्षा 5 अप्रैल को खत्म होगी। हालांकि इंटर साइंस की परीक्षाएं 29 मार्च को ही खत्म हो जाएंगी। बता दें, परीक्षा दो पालियों में आयोजित की जाएगी। पहली पाली में दसवीं की परीक्षा होगी, वहीं दूसरी पाली में बारहवीं की परीक्षा होगी। गौरतलब है कि परीक्षा 40-40 अंकों में बांट कर ली जाएगी। प्रत्येक विषय में एक हिस्सा ओएमआर सीट पर होगा, वहीं दूसरा उत्तर पुस्तिका में। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट स्थित मौसम केंद्र ने बताया है कि झारखंड के उत्तरी हिस्से में न्यूनतम तापमान में अगले दो से तीन दिनों में धीरे धीरे दो से चार डिग्री गिरावट आने की उम्मीद है। इसके बाद तापमान फिर से बढ़ने लगेगा। राज्य के शेष भागों में अगले पाँच दिनों तक न्यूनतम तापमान में किसी बड़े बदलाव के संकेत नहीं है। मौसम केंद्र के मुताबिक 28 जनवरी तक राज्य में सुबह के समय धुंध रहेगा, हालांकि बाद में आसमान साफ हो जाएगा। इसके बाद 29 जनवरी और 30 जनवरी को आसमान में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। हालांकि बारिश के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। फिलहाल मौसम केंद्र ने 1 फरवरी 2023 तक के लिए किसी प्रकार की चेतावनी जारी नहीं की है। राजभवन में एट होम कार्यक्रम हुआ आयोजित। गणतंत्र दिवस के अवसर पर शुक्रवार को राजभवन के अशोक वाटिका में एट होम तथा सामूहिक बैंड डिस्प्ले कार्यक्रम का आयोजन हुआ। राज्यपाल रमेश बैस की गरिमामयी उपस्थिति में आयोजित इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, मंत्री मिथिलेश ठाकुर सहित कई गणमान्य लोग शामिल हुए। इस अवसर पर Punjab regiment centre, JAP one, first battalion, Jammu एवं कश्मीर लाइट इन्फेंट्री, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, विवेकानंद विद्या मंदिर द्वारा बैंड डिस्प्ले किया गया। इस अवसर पर राज्यपाल ने मोराबादी मैदान में गणतंत्र दिवस समारोह के अवसर पर प्रदर्शित झांकी, परेड एवं बैंड में प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय आने वाली विभागों टीमों को पुरस्कृत किया। राज्यपाल ने सभी को बधाई भी दी है।
नेपाल से अयोध्या के लिए निकली विशाल शिलाग्राम शिलाएं। अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर में भगवान राम, सीता माता, हनुमान व चारों भाइयों की प्रतिमाओं का निर्माण नेपाल की शिलाग्राम शिला से होगा। इसके लिए नेपाल की काली गंडकी नदी से निकालकर 40 टन वजन की दो विशाल शिलाग्राम शिलाएं दो ट्रकों के माध्यम से अयोध्या के लिए रवाना की गई। सुंदर फूलों और लाल, गेरुआ, पीले तथा सफ़ेद कपड़ों से सजाकर इन शिलाओं को ट्रकों पर रखा गया है। दोनों ट्रकों को बड़ी लॉरी पर सवार कर सड़क मार्ग से अयोध्या भेजा जा रहा है। रास्ते में इन पवित्र शिलाओं के दर्शन और स्वागत के लिए भी लोग उमड़ रहे हैं। दोनों शिलाओं में एक का वजन 26 टन, वहीं दूसरा का वजन 14 टन है। बता दें, भगवान श्री राम सहित सभी भाइयों के बाल्य रूप की प्रतिमा अयोध्या में बन रहे मंदिर के गर्भगृह में स्थापित की जाएगी, जबकि राम दरबार की प्रतिमा प्रथम तल पर स्थापित की जाएगी। सौ करोड़ से होगा बुढ़ा पहाड़ का विकास। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को राज्य के अति नक्सल प्रभावित गढ़वा जिला अंतर्गत बड़गड़ प्रखंड के बुढ़ा पहाड़ पहुंचकर वहां सौ करोड़ की विभिन्न विकास योजनाओं का लोकार्पण किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने विभिन्न प्रकार की योजनाओं से लाभान्वित लाभार्थियों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी किया। मुख्यमंत्री शुक्रवार की दोपहर हेलीकॉप्टर से गढ़वा स्थित बड़गड़ की टेहरी पंचायत अंतर्गत बुढ़ा पहाड़ पर स्थापित सुरक्षा बलों के कैंप पहुंचे थे। उनके साथ राज्य के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, मुख्य सचिव, पुलिस महानिदेशक सहित राज्य एवं जिला के आला अधिकारी भी पहुंचे थे। मुख्यमंत्री ने बुढ़ा पहाड़ पर विकास की लंबी लकीर खींचने के उद्देश्य से बुढ़ा पहाड़ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट योजना की नींव रखी है। जामताड़ा में सरस्वती प्रतिमा विसर्जन के दौरान पत्थरबाजी, चार पुलिसकर्मी गंभीर। Jharkhand के जामताड़ा जिला स्थित नारायणपुर थाना क्षेत्र के डोकीडीह गांव में शुक्रवार देर शाम सरस्वती पूजा विसर्जन के दौरान एक समूह ने जमकर पत्थरबाजी की। पत्थरबाजी की घटना में Narayanpur police inspector Manoj Kumar Singh, sub inspector Santosh Goswami एवं दो पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। पत्थरबाजों को खदेड़ने के लिए पुलिस को हवाई फायरिंग करनी पड़ी है। बता दें, डोकीडीह गांव के मोहली टोला के लोग शुक्रवार को सरस्वती प्रतिमा का विसर्जन करने के लिए तालाब की ओर जा रहे थे। एक समुदाय विशेष के लोगों ने इस पर आपत्ति जताई। पूजा कमेटी ने इसकी सूचना स्थानीय पुलिस को दी। सूचना मिलते ही मौके पर नारायणपुर थाना के पुलिस इंस्पेक्टर मनोज कुमार सिंह, थाना प्रभारी अभय कुमार, बीडीओ प्रभाकर मिर्ध्या मौके पर पहुंचे एवं लोगों को समझाने में जुट गए। परीक्षा पे चर्चा में शामिल हुए Jharkhand के बच्चे। दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षा नज़दीक है। इसी को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को स्कूली बच्चों के साथ ऑनलाइन मुखातिब हुए। इस दौरान पीएम मोदी ने देश भर के बच्चों के सवालों का जवाब दिया। इस मौके पर Jharkhand के स्कूली बच्चों समेत राज्यपाल रमेश बैस और Ranchi सांसद संजय सेठ भी पीएम मोदी की बातों को ऑनलाइन सुना।
बता दें, पीएम मोदी की स्कूली बच्चों के साथ संवाद को लोहरदगा के एकलव्य बालिका मॉडल विद्यालय की छात्राओं ने ऑनलाइन देखा। इस मौके पर स्कूल के टीचर्स भी साथ थे। पीएम मोदी के बातों को लेकर छात्राएं काफ़ी रिलैक्स दिखी। कहा कि पीएम मोदी की बातें उन्हें प्रेरणादायक लगी। Jharkhand के 38 नक्सलियों पर 3.91 करोड़ का इनाम। Jharkhand पुलिस नक्सलियों के सफाये के अभियान में लगी हुई है। राज्य सरकार के साथ साथ केंद्र सरकार ने भी दावा किया है कि लातेहार से गढ़वा और छत्तीसगढ़ तक फैले बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से मुक्त करवा लिया गया है। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गणतंत्र दिवस से ठीक अगले दिन शुक्रवार को बुढ़ा पहाड़ का दौरा किया है। एक समय था जब बुढ़ा पहाड़ पर जाने से पुलिस वाले भी कतराते थे। यह नक्सलियों का सबसे मजबूत गढ़ हुआ करता था। पूरे इलाके में जहां तहां लैंडमाइन बिछे थे। बूढ़ा पहाड़ पर जाना अपनी मौत को दावत देने से कम नहीं था। बता दें, देश भर के बड़े नक्सली यहां कैंप किया करते थे। Ranchi पुलिस के हाथ लगे 10 लाख के इनामी सहित एक और को दबोचा। प्रतिबंधित नक्सली संगठन People's Liberation Front of India के दो उग्रवादियों की Jharkhand के Ranchi जिले से गिरफ्तारी हुई है। इनमें से एक क्षेत्रीय कमांडर भी है, जिसके सिर पर 10 लाख रुपए का इनाम है। पुलिस ने शुक्रवार को इसकी जानकारी दी है। इन दो उग्रवादियों की पहचान तिलेश्वर गोप उर्फ राजेश गोप के रूप में हुई है, जो क्षेत्रीय कमांडर सहित संगठन की तरफ से प्रेस प्रवक्ता भी है, और दूसरे का पहचान सूरज गोप के रूप में हुई है, जो संगठन का एक सक्रिय सदस्य है। Jharkhand के 2600 स्कूलों में बनकर तैयार होगा किचन शेड। राज्य में प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना को गति दी जा रही है। योजना के अंतर्गत राज्य भर के पैंतीस हज़ार चार सौ नब्बे स्कूलों में पकने वाले मिड डे मील की गुणवत्ता के साथ साथ सफाई की दशा व दिशा को सुधारे जाने की योजना भी बनाई जा रही है। साथ ही जिन स्कूलों में किचन शेड का निर्माण नहीं हो पाया है या फिर जर्जर है, वैसे स्कूलों को चिन्हित कर इन्हें दुरुस्त करने का भी खाका तैयार किया जा रहा है। सूत्रों की माने तो पहले चरण के लिए राज्य सरकार ने किचन शेड की व्यवस्था को सुधारने के लिए विभाग को करीब उन्नीस करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। इस राशि से पूरे राज्य के छब्बीस सौ स्कूलों में किचन शेड का निर्माण कराया जाएगा। Jharkhand को नक्सल मुक्त होने में अभी लगेगा समय, cm Hemant. Jharkhand अभी नक्सल मुक्त नहीं हुआ है। नक्सल उन्मूलन की तरफ राज्य तेजी से बढ़ रहा है। ये बातें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुढ़ा पहाड़ में कही है। उन्होंने कहा है कि नक्सलियों के सफाई के लिए अभी केंद्र सरकार की मदद की जरूरत है। बता दें, Jharkhand नक्सल उन्मूलन की तरफ बढ़ रहा है। नक्सल क्षेत्र में राज्य में माइल स्टोन स्थापित किया है। राज्य को जरूरत है अब आर्थिक मदद की। यह बात राज्य के cm Hemant सोरेन ने बुढ़ा पहाड़ पर मीडिया से बातचीत करते हुए कही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शुक्रवार को बुढ़ा पहाड़ दौरे पर थे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बयान की Jharkhand नक्सल मुक्त हो गया है पर बोले मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand को नक्सल मुक्त कहना अभी जल्दबाजी होगी। cm Hemant सोरेन ने कहा है कि Jharkhand की सरकार नक्सल उन्मूलन की तरफ बढ़ रही है। ऐसे में इलाके में आधारभूत संरचना और विकास के लिए आर्थिक जरूरतें हैं। भारत न्यूजीलैंड मैच देखने पहुंचा धोनी का जबरा फैन। Ranchi में आयोजित Bharat New Zealand T twenty match देखने धोनी के जबरा फैन राम कुमार भी पहुंचे हैं। उन्होंने कहा है कि भले ही धोनी मैच नहीं खेल रहे हैं, लेकिन वो टीम इंडिया के साथ हमेशा जुड़े हुए हैं। बता दें, Bharat New Zealand T twenty match को लेकर दूर दूर से प्रशंसक आए हैं। स्टेडियम के बाहर उस वक्त सबसे ज़्यादा हल्ला मच गया जब धोनी के बड़े फैन राम कुमार वहां पहुंचे। राम कुमार के पहुंचते ही दूसरे दर्शकों ने उनका स्वागत किया और धोनी धोनी कहकर उनका हौसला बढ़ाया। Jharkhand में आयुष्मान भारत योजना के तहत सिर्फ सरकारी अस्पतालों में होगा इलाज। Jharkhand सरकार ने एक बार फिर आयुष्मान भारत योजना की सूची से कई बीमारियों के इलाज को बाहर किया है। सरकारी अस्पतालों की तुलना में निजी अस्पतालों में अत्यधिक खर्च को देखते हुए सरकार ने यह निर्णय लिया है। बता दें, Jharkhand में आयुष्मान भारत योजना के तहत शामिल बीमारियों की सूची में से Jharkhand सरकार ने मलेरिया, डायरिया के साथ साथ बार बार होने वाली उल्टी, डिसेंट्री, सामान्य डायरिया और हाइड्रोसिल के इलाज को बाहर कर दिया है। इससे पहले 11 दिसंबर 2020 को सरकार ने तीव्र ज्वर की बीमारी पीयूओ, एक्सयू, गैस्ट्रोएंटेराइटिस, यूटीआई और आंतों का फीवर प्रसव को निजी अस्पतालों में इलाज की जगह सिर्फ सरकारी अस्पतालों में इलाज का आदेश निर्गत किया गया था। अनशन पर बैठे पारा मेडिकल कर्मियों से मिले दीपक प्रकाश। Jharkhand बीजेपी अध्यक्ष दीपक प्रकाश शुक्रवार को अनशन पर बैठे पारा मेडिकल कर्मियों से मिलने राजभवन पहुंचे। इस दौरान उन्होंने Hemant सरकार को जमकर कोसा है। बता दें, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश शुक्रवार को राजभवन के पास आमरण अनशन पर बैठे अनुबंध पारा चिकित्सा कर्मियों से मिलने पहुंचे। पारा चिकित्सा कर्मियों की समस्याएं जानने के बाद दीपक प्रकाश ने कहा है कि Hemant सरकार निरंकुशता की हदें पार कर दी है। उन्होंने कहा है कि विधानसभा चुनाव में वोट की खातिर झामुमो, कांग्रेस और राजद के महागठबंधन ने लंबे चौड़े लोक लुभावने घोषणाएं की, जनता को मुंगेरी लाल के हसीन सपने दिखाए, लेकिन आज एक भी घोषणा धरातल पर नहीं उतर रही है। वित्त रहित हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों की होगी जांच। Jharkhand के स्थापना अनुमति और प्रस्वीकृति प्राप्त हाई और प्लस टू स्कूलों की जांच होगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश दिया है। नौ बिंदुओं पर संस्थानों की जांच की जानी है। जो संस्थान प्रक्रिया में नहीं होंगे उनकी प्रस्वीकृति रद्द की जाएगी।
शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने सभी डीईओ को निर्देश दिया है कि वर्गवार नामांकित छात्र छात्राओं की संख्या, निरीक्षण के दिन क्लासवार उपस्थिति, छात्र छात्राओं की संख्या, शिक्षकों की योग्यता, उनकी दैनिक उपस्थिति, स्कूलों के संचालन अवधि का ब्यौरा, आधारभूत संरचना व शासी निकाय की जांच की जाएगी। शिक्षा सचिव ने फरवरी के पहले सप्ताह में जांच रिपोर्ट मांगी है। धन्यवाद।